Saadat Hasan Manto की कहानी मजीद का माजी। मजीद की माहाना आमदन ढाई हजार रुपए थी। मोटर थी, एक आलीशान कोठी थी, बीवी थी, इसके अलावा दस पंद्रह औरतों से मेल जोल था। मगर जब कभी वो विस्की के तीन चार पैक पीता तो उसे अपना माजी याद आ जाता। वो सोचता कि अब वो उतना खुश नहीं जितना कि पंद्रह बरस पहले था, जब उसके पास रहने को कोठी थी, न सवारी के लिए मोटर, बीवी थी, न किसी औरत से उसकी शनासाई थी। ढाई हजार रुपए तो एक अच्छी खासी रकम है। उन दिनों उसकी आमदन सिर्फ साठ रुपए माहवार थी। साठ रुपए जो उसे बड़ी मुश्किल से मिलते थे, लेकिन इसके बावजूद वो खुश था। उसकी ज़िंदगी उफ्ता खैज़ा हालात के होते हुए भी हमवार थी। अब उसे बेशुमार तफक्कुरात थे, कोठी के, बीवी के, बच्चों के, उन औरतों के जिनसे उसका मेल जोल था। इनकम टैक्स का टंटा अलग था, सेल्स टैक्स का झगड़ा जुदा। इसके अलावा और बहुत सी उलझनें थीं जिनसे मजीद को कभी निजात ही नहीं मिलती थी। चुनांचे अब वो उस ज़माने को अक्सर याद करता था जब उसकी ज़िंदगी ऐसे तफक्कुरात और ऐसी उलझनों से आज़ाद थी। वो एक बड़ी गरीबी की लेकिन बड़ी खुशगवार ज़िंदगी बसर करता था। इनकम टैक्स ज़्यादा लग गया है, माहिरों से मशवरा करो, ऑफिसरों से मिलो, उनको रिश्वत दो, सेल्स टैक्स का झगड़ा चुकाओ, ब्लैक मार्केट करो, यहाँ से जो कमाओ उसको वाइट करो, झूठी रसीदें बनाओ, मुकदमों की तारीखें भुगतो, बीवी की फरमाइशें पूरी करो, बच्चों की निगहदाश्त करो। यूं तो मजीद काम बड़ी मुस्तैदी से करता था और वो अपनी इस नई हंगामा खेज ज़िंदगी में रच मच गया था, लेकिन इसके बावजूद नाखुश था। ये नाखुशी उसे कारोबारी औकात में महसूस नहीं होती थी। उसका एहसास उसको सिर्फ उस वक्त होता जब वो फुर्सत के औकात में आराम से बैठकर विस्की के तीन चार पैक पीता था। उस वक्त बीता हुआ ज़माना उसके दिलो दिमाग में एकदम अंगड़ाइयाँ लेता हुआ बेदार हो जाता और वो बड़ा सुकून महसूस करता। लेकिन जब उस बीते हुए ज़माने की तस्वीर उसके दिलो दिमाग में महव हो जाती तो वो बहुत मुस्तरिब हो जाता। पर यह इज़्तिराब देर पा नहीं होता था, क्योंकि मजीद फ़ौरन ही अपनी कारोबारी उलझनों में गिरफ्तार हो जाता था। मजीद ने जो कुछ बनाया था अपनी मेहनत व मशक्क़त से बनाया था। कोठी, उसका साजो सामान, मोटर, गरजे के हर चीज़ उसके गाढ़े पसीने की कमाई थी। उसको इस बात का बहुत मान था कि आसाइश के जितने सामान हैं सब उसने खुद बनाए हैं, उसने किसी से मदद नहीं ली। लेकिन तफक्कुरात अब ज़्यादा हो गए थे।
वो जो दस पंद्रह औरतें थीं, उसके लिए वबाले जान बन गई थीं। एक से मिलो तो दूसरी नाराज़ हो जाती थी। टेलीफोन पे टेलीफोन आ रहे हैं। बीवी का डर अलग, कारोबार की फ़िक्र जुदा, अजब झंझट था। मगर वो दिन भी थे जब मजीद को सिर्फ़ दो रुपए रोज़ाना मिलते थे। साठ रुपए माहवार जो उसे बड़ी मुश्किल से मिले थे। मगर दिन अजीब अंदाज में गुजरते थे। बड़े दिलचस्प थे वो दिन। बड़ी दिलचस्प थीं वो रातें जो लकड़ी के एक बेंच पर गुजरती थीं जिसमें हज़ार हा खटमल थे। खुदा मालूम कितने उम्र रसीदा, क्योंकि वो बेंच बहुत पुरानी थी। उसके मालिक ने दस बरस पहले उसको एक दुकानदार से लिया था जो अपना कारोबार समेट रहा था। उस दुकानदार ने ग्यारह बरस पहले उसका सौदा एक कबाड़ी से किया था। मजीद को जो मज़ा, जो लुत्फ उस खटमलों से भरी हुई बेंच पर सोने में आया था, अब उसे अपने पुरतकल्लुफ स्प्रिंगों वाले पलंग पर सोने में नहीं आता था। अब उसे हज़ारों की फ़िक्र होती थी। उस वक्त सिर्फ़ दो रुपए रोज़ाना की। उन दिनों उसके पास कैनवस के दो बूट थे, अब सैकड़ों थे, मगर वो बात नहीं थी। हर रोज दिन के काम से फारिग होकर जब वो अपने दफ्तर के बेंच पर सोने लगता तो बूट उतार कर उस पर ब्लैंको मलता। सुबह उठकर हम्माम में इकन्नी देकर नहाता, शेव करता, सामने होटल में बाहर वाले से कहता कि उसका नाश्ता ले आए। एक मक्खन लगा ब्राउन, एक प्याली चाय, लुत्फ आ जाता। नाश्ता करके पासंग शो का सिगरेट पीता, एक पान खाता और काम शुरू कर देता। दोपहर का खाना वो भिंडी बाज़ार में हाजी के होटल में खाता। ये होटल कितना अच्छा था। खड़ी दाल घी में बघारी हुई कितनी मज़ेदार होती थी। खारा गोश्त तो बेहद लजीज होता था। फिर बर्फ़ का ठंडा पानी, पासंग शो का एक सिगरेट, उसका सारा वजूद हशाश बशाश हो जाता था। खाने के बाद थोड़ा सा आराम किया, फिर काम शुरू कर दिया। शाम को छह बजे फारिग हुए, एक आना ट्राम पर खर्चा और अपोलो बंदर पहुँच गए। ठंडी हवा, भांत भांत के आदमी, भांत भांत की बोलियाँ, बड़ी बड़ी आलीशान इमारतें, वसी अरीज समुंदर, ऊँची ऊँची नहरें, कश्तियाँ, मोटरें, साइकिलें, खूबसूरत औरतें, गुजराती औरतें, मराठी औरतें जो अपने चमकीले जोड़ों पर फूलों की बीनी लगाती थीं, पारसी औरतें, यहूदी औरतें, तीखी तीखी नाक वाली एंग्लो इंडियन और यूरोपियन औरतें, ये सब उसके पास से गुजरती। वो उनको देखता तो उसके दिलो दिमाग को फरहत पहुँचती। उसको कभी ये ख्वाहिश ना होती कि उनमें कोई उसकी हो जाए। लेकिन अब बीवी के अलावा दस पंद्रह औरतों से उसका जिनसी मेल जोल था। अब वो हर खूबसूरत औरत को शहवानी नज़रों से देखता था, तरकीबें सोचता कि किस तरह उनको हासिल किया जाए।
अब भी वो सैर करता था, बागों में घूमता था, मगर फूल उतने खूबसूरत दिखाई न देते जितने कि उस जमाने में दिखाई देते थे। अब सैकड़ों फूल उसके गुलदानों में पड़े रहते थे जो मुरझा जाने पर फेंक दिए जाते थे। उसकी निगाह उन पर पड़ती ही नहीं थी। पड़ती भी होगी तो वो उनमें कोई कशिश महसूस नहीं करता था। एक दिन अपोलो बंदर गए, दूसरे दिन चौपाटी चले गए, दही बड़े और चाट खाई। गीली रेत पर बैठे समुंदर का नजारा करते रहे। दूर हद निगाह तक फैला समुंदर, धूप में चांदनी की तरह चमकती हुई लहरें, कश्तियों के सफेद सफेद बादबान। यहाँ से जी उकताया तो मालाबार हिल चले गए। हैंगिंग गार्डन्स कैसा फरहत बख्श मकाम था। उस जमाने में उसका कोई दुश्मन नहीं था। उसको सारी दुनिया दोस्त नजर आती थी। ट्राम उसकी दोस्त थी, खुला आसमान उसका दोस्त था, सड़कें और फुटपाथ उसके दोस्त थे। खटमलों से भरी हुई बेंच पर सोने से पहले वो फुटपाथों पर सोया करता था। हर चीज उसको अपनी महसूस होती थी, मगर अब अपने भी पराए लगते थे। सैकड़ों हरीफ थे कारोबार में, इश्कबाजियों में, हर जगह हर मकाम पर उसका कोई न कोई हरीफ मौजूद होता था। वो जिंदगी अजीब व गरीब थी, ये जिंदगी भी अजीब व गरीब थी, मगर दोनों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। वो तफक्कुर से आज़ाद थी, ये तफक्कुर से पुर। छोटी से छोटी खुशी उसके दिलो दिमाग में एक अरसे तक मौजूद रहती, एक अरसे तक उसको शादाओं फरहा रखती। छह आने देकर एक मील टैक्सी में बैठे तो ये एक बहुत बड़ी अय्याशी थी। भिखारी को एक पैसा दिया तो बड़ी रूहानी मुसर्रत महसूस की। अब वो सैकड़ों की खैरात करता था और कोई रूहानी मुसर्रत महसूस नहीं करता था, इसलिए कि ये महज नुमाइश की खातिर होती। उस ज़माने में उसकी अय्याशियाँ बड़ी छोटी छोटी मगर बड़ी दिलचस्प होती थीं। खुद को खुश करने के लिए वो बड़े निराले तरीके ईजाद कर लेता था। इलेक्ट्रिक ट्रेन में बैठे और किसी गांव में जाकर ताड़ी पीने लगे। पतंग लिया और चौपाटी पर बच्चों के साथ उड़ाने लगे। दादर स्टेशन पर सुबह सवेरे चले गए और स्कूल जाने वाली लड़कियां ताड़ते रहे। पुल के नीचे खड़े हो गए। एंग्लो इंडियन लड़कियां स्कर्ट पहने ऊपर चढ़ती तो उनकी नंगी टांगें नजर आती। इस नज़ारे से उसको बड़ी तिफलाना सी मुसर्रत महसूस होती। कभी कभी तवील फासले पैदल तय करता। घर पहुंचता तो उसे खुशी होती कि उसने इकन्नी या दुअन्नी बचा ली है। ये इकन्नी या दुअन्नी वो किसी ऐसी चीज़ पर खर्च करता जो उसके रोज़ाना प्रोग्राम में नहीं होती थी। किसी लड़की को मोहब्बत भरा ख़त लिखा और जो पता दिमाग में आया लिख कर पोस्ट कर दिया और इस हिमाकत पर दिल ही दिल में खूब हंसे। एक उंगली का नाखून बढ़ा लिया और किसी दुकान से टेस्ट करने के बहाने उस पर क्यूटिक्स लगा लिया।
एक दिन सिर्फ दूसरों से मांग मांग के सिगरेट पिए और बेहद शरारत भरी खुशी महसूस की। दफ्तर में बेंच के खटमलों ने ज्यादा तंग किया तो सारी रात बाजारों में घूमते रहे और बजाय कोफ्त के राहत महसूस की। जेब में पैसे कम हुए तो दोपहर का खाना गोल कर दिया और ये महसूस किया कि वो खा चुका है। अब ये बातें नहीं थीं। दफ्तर से उसने रुपए कमाने के ढंग सीखे। दौलत आने लगी तो ये सब बातें आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गईं। उसकी ये नन्ही नन्ही मुसर्रतें सब सोने और चांदी के नीचे दब गईं। अब रक्स सरूद की महफिलें जमती थीं, मगर उनसे वो लुत्फ हासिल नहीं होता था जो पुल के नीचे खड़े होकर एक ख़ास जाविये से नंगी मुतहर्रिक टांगे देखने में महसूस होता था। उसकी रातें पहले बिल्कुल तन्हा गुजरती थीं। अब कोई ना कोई औरत उसकी आगोश में होती, मगर वो सुकून गायब था, वो कुंवारा सुकून जिसमें वो रात भर मलफूफ रहता था। अब उसे ये फिक्र दामनगीर होती थी कि कहीं उसकी बीवी को पता ना चल जाए, कहीं ये औरत हामिला ना हो जाए, कहीं उसको बीमारी ना लग जाए, कहीं उस औरत का खाविंद ना आन धमके। पहले ऐसे तफक्कुरात का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अब उसके पास हर किस्म की शराब मौजूद रहती थी, मगर वो मज़ा, वो सुरूर जो उसे पहले हर रोज़ शाम को जापान की बनी हुई अभी बियर पीने में आता था, बिल्कुल ही गायब हो गया था। उसका मामूल था कि दफ्तर से फारिग होकर चौपाटी या अपोलो बंदर की सैर की, खूब घूमे फिरे, नज़ारों का मज़ा लिया। आठ बजे तो घर का रुख किया, किसी नल से मुंह धोया और बाई कल्ला पुल के पास वाली बार में दाखिल हो गए। पारसी सेठ को, जो बहुत ही मोटा और उसकी नाक बड़ी बेहंगम थी, साहब जी कहा, कहूँ सेठ सू हाल छे। उसको बस सिर्फ इतनी गुजराती आती थी, मगर जब वो कहता तो उसे बड़ी खुशी होती कि वो इतने अल्फाज बोल सकता है। सेठ मुस्कुराता और कहता, सारो छे सारो छे। फिर वो पारसी सेठ से काउंटर के पास खड़े होकर जंग की बातें छेड़ देता। थोड़ी देर के बाद यहां से हटकर वो कोने वाली मेज के पास बैठ जाता। ये उसकी महबूब मेज थी। उसके ऊपर का हिस्सा संग मरमर का था। बैरा उसे गीले कपड़े से साफ करता और मजीद से कहता, बोलो सेठ। ये सुनकर मजीद खुद को वाकई सेठ समझता। उस वक्त उसकी जेब में एक रुपए चार आने होते। वो बैरे की तरफ देखकर बड़ी शान से मुस्कुराता और कहता, हर रोज तुम मुझसे पूछते हो, सब जानते हो, ले आओ जो पिया करता हूं। बैरा अपनी आदत के मुताबिक जाने से पहले गीले कपड़े से मेज साफ करता, पोंछ कर एक गिलास रखता, एक प्लेट में काबुली चने, दूसरी में खारी सींग यानी नमक लगी मूंगफली लाता। मजीद उससे कहता, पापड़ लाना तुम हमेशा भूल जाते हो।
ये चीज़ें गजक के तौर पर बियर के साथ मुफ्त मिलती थीं। मजीद ने यह तरीक़ा ईजाद किया था कि बैरे से काबुली चनों की एक और प्लेट मंगवा लेता था। चने काफ़ी बड़े बड़े होते थे, नमक और काली मिर्च से बहुत मज़ेदार बन जाते थे। मूंगफली की प्लेट होती थी। ये सब मिल मिलाकर मजीद का रात का खाना बन जाते थे। बियर आती तो वो बड़े पुरसुकून अंदाज में उसको ग्लास में उंडेलता, आहिस्ता आहिस्ता घूंट भरता। ठंडी यख बियर उसके हलक से उतरती तो एक बड़ी अजीब फरहत उसको महसूस होती। उसको ऐसा लगता कि सारी दुनिया की ठंडक उसके दिलो दिमाग में जमा हो गई है। वो मोटे पारसी की तरफ देखता और सोचता, ये पारसियों की नाक क्यों इतनी मोटी होती है? इस कौम ने क्या कसूर किया है कि खुदा इनकी नाकों से बिल्कुल गाफिल है। परसों ट्रैम में जो पारसन बैठी थी, बड़ा सडोल बदन, खूबसूरत आंखें, उभरा हुआ सीना, बेदाग सफ़ेद रंग, माथा कुशादा, पतले पतले होंठ, लेकिन ये बड़ी तोते ऐसी नाक। उसको देखकर मजीद को बहुत तरस आया था। उसने सोचा था कि आया ऐसी कोई तरकीब नहीं हो सकती कि उसकी नाक ठीक हो जाए। फिर उसके दिमाग में मुख्तलिफ औकात पर देखी हुई खूबसूरत और जवान लड़कियां तैरने लगती थीं। उसको ऐसा लगता था कि वो उनका शबाब बियर में घोल कर पी रहा है। देर तक वहां बैठा वो अपनी ज़िंदगी के हसीन लम्हात दोहराता रहता। पंद्रह दिन हुए अपोलो बंदर पर जब तेज़ हवा में एक यहूदन लड़की का रेशमी स्कर्ट उठा था तो कितनी मुतनासिब और हसीन टांगों की झलक दिखाई दी थी। पिछले इतवार ईरानी के होटल में पाए का शोरबा कितना लजीज था। कैसे चटखारे ले लेकर उसने उसमें गर्म गर्म नान भिगोकर खाया था। रंगीन फिल्म कितना अच्छा था, रक्स कितना दिलफरेब था उन औरतों का। आज सुबह नाश्ते के बाद सिगरेट पीकर लुत्फ आ गया। ऐसा लुत्फ हर रोज आया करे तो मजे आ जाए। वो मियाँ बीवी जो उसने दादर स्टेशन पर देखे थे, आपस में कितने खुश थे। कबूतर और कबूतरी की तरह गुटक रहे थे। केकी मिस्त्री बड़ा अच्छा आदमी है। कल मैंने स्प्रो मांगी तो उसने मुफ्त दे दी। कहने लगा, इसके दाम क्या लूंगा आपसे। पिछले माह उसने वक्त पर मेरी मदद भी की थी। पांच रुपए उधार मांगे, फौरन दे दिए और कभी तकाजा ना किया। ट्रैम में जब मैंने उस रोज मराठी लड़की को अपनी सीट दी तो उसने कितनी प्यारी शुक्रगुजारी से कहा था, thank you. फिर वो मोटे पारसी की तरफ देखता, उसके चेहरे पर यह बड़ी नाक उसको नजर आती। मजीद फिर सोचता, ये क्या बात है, इन पारसियों की नाकों के साथ इतना बुरा सुलूक किया गया है, कितनी कोफ्त हो रही है इस नाक से। फौरन ही उसे ख्याल आता है कि ये पारसी बड़ा नेक आदमी है क्योंकि वो उसको उधार दे देता है। जब उसकी जेब में पैसे ना होते तो वो काउंटर के पास जाता और उससे कहता, सेठ आज माल पानी नहीं, कल। सेठ मुस्कुराता, कोई वादा नहीं, यानी कोई हरज नहीं, फिर आ जाएंगे।
बियर की बोतल चौदह आने में आती थी। उसको खाली करके और प्लेटें साफ करके वो हाथ के बड़े खूबसूरत इशारे से बैरे को बिल लाने के लिए कहता। बैरा बिल लाता तो वो उसे एक रुपया देता और बड़ी शान से कहता, बाकी दो आने तुम अपने पास रखो। बैरा सलाम करता। मजीद बेहद मसरूर और शादमा उठता और पारसी सेठ को साहब कहकर दफ्तर की तरफ रवाना होता। वहां पहुंचते ही उसके कदम रुक जाते। पड़ोस की गली में एक छोटी सी तारीक खोली में मिस लीना रहती थी। किसी जमाने में बड़ी मशहूर डांसर थी, मगर अब बूढ़ी हो चुकी थी। यहूदन थी। उसकी दो लड़कियां थीं, ईस्थर और हेलन। ईस्थर सोलह बरस की थी और हेलन तेरह बरस की। दोनों रात को अपनी मां के पास एक लंबा कुर्ता पहने लेटी होती थी। सिर्फ एक पलंग था। मिस लीना फर्श पर चटाई बिछाकर सोती थी। रात को बियर पीकर मिस लीना के हां जाना मजीद का मामूल बन गया। वो बाहर होटल वाले को तीन चाय का ऑर्डर देकर गली में दाखिल होता और मिस लीना की खोली में पहुंच जाता। अंदर टीन की कुप्पी जल रही होती। ईस्थर और हेलन करीब करीब नीम बरहना होती। मजीद पहुंचता तो जोर से पुकारता, अस्सलाम वालेकुम। माँ बेटियां ठेठ अरबी लहजे में वालेकुम अस्सलाम कहती और वो लोहे की कुर्सी पर बैठ जाता और मिस लीना से कहता, चाय का ऑर्डर दे आया हूँ। ईस्थर बारीक आवाज में कहती, थैंक यू. छोटी बिस्तर पर लोटे लगाना शुरू कर देती। मजीद को उसकी आड़ू आड़ू जितनी छातियों और नंगी टांगों की कई झलकियां दिखाई देती, जो उसके मसरूर व मखमूर दिमाग को बड़ी फरहत बख्शती। बाहर वाला चाय लेकर आता तो माँ बेटियां पीना शुरू कर देती। मजीद खामोश बैठा रहता। उस तंगो तार माहौल में एक अजीब व गरीब सुकून उसको महसूस होता। वो चाहता कि उन तीनों का शुक्रिया अदा करे, उस धुआं देने वाली कुप्पी का भी शुक्रिया अदा करे जो धीमी धीमी रोशनी फैला रही थी। वो लोहे की उस कुर्सी का भी शुक्रिया अदा करना चाहता था जिसने उसको नशिस्त पेश की हुई थी। थोड़ी देर वो माँ बेटियों के पास बैठता। दोनों लड़कियां बहुत खूबसूरत थीं। उनकी खूबसूरती मजीद की आंखों में बड़ी प्यारी नींद ले आती। रुखसत लेकर वो उठता और झूमता झामता अपने दफ्तर में पहुंच जाता और कपड़े बदल कर बेंच पर लेटता और लेटते ही खुशगवार और पुरसुकून नींद की गहराइयों में उतर जाता। फुर्सत के औकात में विस्की के तीन चार पैक पीकर जब मजीद उस ज़माने को याद करता तो कुछ अरसे के लिए सब कुछ भूल कर उसमें महव हो जाता। नशा कम होता तो वो ब्लैक मार्केट के मुतालिक सोचने लगता, रुपया कमाने के नए ढंग तख्लीक करता, उन औरतों के मुतालिक गौर करता जिनसे वो जिनसी रिश्ता कायम करना चाहता था। मजीद का माजी जंग से पहले की फ़िज़ा में गुम हो चुका था। एक मध्यम लकीर सी रह गई थी जिसको मजीद अब दौलत से पीट रहा था।